दोस्तों, CTET 2021 का पेपर 16 दिसंबर से लेकर के आपका 13 जनवरी 2022 के बीच में हुआ था। आपका जो 16-17 का पेपर था वो आपका जा कर के 17-21 जनवरी 2022 को कंप्लीट हुआ, जो रद्द हो गया था। हम आपको बता दें, अगर हम आंसर की की बात करते हैं, अभी जो आपके पास है वो रिस्पॉन्सेज अभी जारी हुए हैं, ठीक है। अगर हम आपके आंसर की को लेकर के ऐसे में बात करें तो आंसर की आपका लगभग 10 से 12 दिन लगेगा आंसर की को रिलीज़ होने में, मतलब 21 में आप 10 और जोड़ दीजिए तो आप ये मान के चल सकते हैं कि आपका जो जनवरी लास्ट होगा और फेब के स्टार्टिंग में आपका आंसर की जो है वो C TET dot N I C dot in इसी वेबसाइट पर आपको देखने को मिल जाएगा। वहीं अगर हम बात करें आपकी रिजल्ट को लेकर के, तो रिजल्ट में आपका कम से कम 15 दिन का समय लगता है। तो इतना आप मान के चलिए कि अगर हम बात करें आपके मिड फेब, जी हाँ, मिड फेब तक आपका जो CTET का रिजल्ट है वो आपका आपको मिल जाएगा। हम आपको बता दें normalisation का कॉन्सेप्ट इसके पहले भी हम आपको एक्सप्लेन किए थे। इस बार normalisation है, मतलब कहने का ये है कि जो आपके मान लीजिए अगर आपके 91 मार्क्स आए हैं, 91 मार्क्स आए हैं, आप जनरल कैटेगरी से हैं, उस दिन पेपर आसान आया था, बाकी बच्चों का जो मार्क्स है वो आपका 95, 96 है, तो ऐसे में आप जो है वो फेल घोषित कर दिए जाएंगे। वहीं दूसरी तरफ अगर हम आप जनरल कैटेगरी से हैं, आपके 89 मार्क्स हैं और उस दिन पेपर कठिन आया था, बाकी लोगों के भी ऐसे ही मार्क्स हैं, तो आपको पास कर दिया जाएगा। ये normalisation का कॉन्सेप्ट है जो CTET में इस बार लागू हुआ है। इसके अलावा कोई और सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में हमारे लिए लिख सकते हैं, आप हमसे पूछ सकते हैं।